Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आपने अपने राशन कार्ड का ई के वाई सी अभी तक नहीं करवाया है तो आपके लिए अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि सरकार ने राशन कार्ड का kyc करवाने की तारीख को आगे बढ़ा दिया है। जी हाँ साथियों, अगर आप भी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत फ्री में राशन लेते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। और अगर आपने अभी तक अपने राशन कार्ड का kyc नहीं करवाया है तो सरकार ने आपको एक मौका और दिया है, आप इस तारीख तक अपने राशन कार्ड का kyc करवा सकते हैं, नहीं तो जो आपका राशन है वह बंद हो जाएगा, आपको राशन में गेहूं चावल नहीं मिलेगा। तो कब तक के लिए इस तारीख को बढ़ाया गया है, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कैसे आपको kyc कराना है वह भी आपको बताएंगे। देखिए साथियों, kyc की जो आखिरी तारीख है इसे बढ़ा करके 15 जुलाई कर दिया गया है, यानी कि आप 15 जुलाई 2024 तक अपने राशन कार्ड का kyc करवा सकते हैं, जो पहले 30 जून 2024 थी। सभी खाद्य सुरक्षा में शामिल राशन कार्ड धारक अपने नज़दीकी राशन डीलर के पास जाकर भी ई kyc की प्रक्रिया को पूरी अवश्य करा ले। यानी कि आपको अपने राशन कार्ड डीलर के यहाँ पर जाने है और अपने राशन कार्ड ई kyc जो की जो प्रक्रिया है उसे पूरा करना है। प्रत्येक राशन कार्ड में जितने भी लोगों का नाम है उन सभी आवेदकों की राशन कार्ड kyc प्रक्रिया पूरी करनी होगी। यानी कि अगर आपके राशन कार्ड में जितने भी यूनिट है उन सभी को ई kyc कराना होगा। यदि एक राशन कार्ड में परिवार के पांच लोगों का नाम शामिल किया गया है तो इन सभी पांच लोगों की अलग-अलग से kyc की प्रक्रिया पूरी करना आवश्यक है। देखिए, जितनी भी यूनिट है, मान लीजिए आपके राशन कार्ड में पाँच यूनिट हैं तो पाँच की पाँच यूनिट को अलग-अलग अपना ई kyc करवाना होगा। इसके साथ ही राशन कार्ड में सम्मिलित नाम में नागरिकों को नज़दीकी उचित मूल्य की दुकान पर जाकर के राशन डीलर से बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। राशन कार्ड ई kyc करवाने के लिए आपको अपने नज़दीकी डीलर जहां से आप राशन लेते हैं वहां पर जाना है और अपने राशन कार्ड का ई kyc कराना है। राशन कार्ड ई kyc के लिए आपको अपने नज़दीकी राशन कार्ड डीलर के पास जाना है और आधार कार्ड लेकर के जाना है, यानी कि जो आपका आधार कार्ड है वह आपके पास होना ज़रूरी है। सिर्फ आधार कार्ड लिंक से ही आपका ई के वाई सी हो जाएगा। Ration card e K Y C बिल्कुल फ्री में है। अगर किसी उपभोक्ता के फिंगर प्रिंट नहीं आते हैं तो उनके लिए आयरिश मशीन से आंखों की पुतलियों से ई के वाई सी की जाएगी। तो साथियों, अगर आपने अभी तक अपने राशन कार्ड का kyc नहीं करवाया है तो आपके पास 15 जुलाई तक का समय है। आप अब 15 जुलाई 2024 तक अपने राशन कार्ड का ई के वाई सी अवश्य करा लें, नहीं तो जो आपका राशन पानी है वह बिल्कुल बंद कर दिया जाएगा। सॉरी, जो राशन पानी जो आपको सरकार की तरफ से फ्री राशन मिलता है वह बंद कर दिया जाएगा। तो फटाफट से अपने राशन कार्ड का ई के वाई सी अवश्य करा लें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।